महापुरुषों, बड़े प्यार से कहिए धन निरंकार जी। महापुरुषों, आज के समाज में, आज के इस घोर कलयुग में जब हर चौराहे पर, हर गली में, हर नगर में, हर शहर में एक से एक पंथ, एक से एक संप्रदाय, धर्म ग्रंथ और एक से बड़े बड़े बाबा अपना अपना पंथ, अपना अपना मठ चला रहे हैं और हर कोई मेरा ही पंथ बड़ा है, मेरा ही मजहब बड़ा है और मैं ही सबसे बड़ा हूँ, इस तरह का विचार और इस तरह का प्रचार करने में लगा है। ऐसे समय में विगत कितने वर्षों से निरंकारी मिशन भी इस समाज को देन देने के लिए दिन रात एक किए हुए है। इन तमाम धर्म ग्रंथों में, इन तमाम मजहबों में और संस्थाओं में अपनी एक अलग पहचान बनाने के लिए निरंकारी मिशन दिन रात लगा हुआ है और निरंकारी मिशन इस समय दुनिया में अपनी गुणवत्ता के लिए जग जाहिर है। ऐसे ही संत निरंकारी मिशन के अनूठे होने का दास कुछ आधार बताने की चेष्टा कर रहा है। संत निरंकारी मिशन सभी संदेहों, भ्रांतियों, अंधकार, अंधविश्वास तथा मतभेदों को समाप्त कर अज्ञान अंधकार का पर्दा आंखों से हटाता है। दिव्य चक्षु देकर ब्रह्म ज्ञान प्रदान करता है। दिव्य ज्योति से प्रकाशित करता है। आत्मा को परमात्मा से मिलाता है। मानव को दिव्य गुणों से विभूषित करता है। दूसरा, संत निरंकारी मिशन मानव तथा प्रभु के बीच की दूरी समाप्त करता है। तीसरा, संत निरंकारी मिशन न तो किसी विशेष प्रकार के धार्मिक कर्मकांडों, संस्कारों, तपस्या, समाधि, प्रायश्चित, उपवास, तीर्थ यात्राओं आदि के लिए प्रेरित करता है और न ही ऐसी किसी पद्धति पर बल देता है। चौथा, संत निरंकारी मिशन जात, वर्ण, गोत्र, रंग, सामाजिक स्तर, खान पान, पहनावा, संस्कृत तथा राष्ट्रीयता आदि के आधार पर किसी भी प्रकार से किसी भी प्रकार का किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करता। पांचवा, संत निरंकारी मिशन की अवधारणा है ईश्वर एक है, संपूर्ण मानव जाति का केवल एक ही धर्म है, वह है मानवता। एक को जानो, एक को मानो, एक हो जाओ। संक्षेप में जो भी घटक मानव जाति को वार्ड, क्षेत्र अथवा स्वार्थ के आधार पर बांटते हैं, उन सभी अवरोधों तथा बंधनों को यह मिशन जड़ से समाप्त करता है। मानवता ही धर्म है जिसका मूल आधार निस्वार्थ मानव सेवा है। संत निरंकारी मिशन का मुख्य लक्ष्य मानव एकता है। छठवां, संत निरंकारी मिशन आस्था तथा धर्म की भिन्नताओं से संबंधित लोगों में एकीकरण की भावना का उदय करता है तथा सभी संतों को एक ही विश्व परिवार का सदस्य मानते हुए मित्र भावना से रहने की शिक्षा देता है। सातवां, समाज की सोच, दृष्टिकोण, स्वभाव एवं प्रकृति में संत निरंकारी मिशन समाज को दिव्य ज्ञान देकर नैतिकता के आधार पर परिवर्तित कर एकता, समानता व बंधुत्व की भावना मानव के अंतःकरण में भरकर एक नवीन आध्यात्मिक समाज की संरचना करता है। आठवां, sant nirankari मिशन के सभी महापुरुष का दृष्टिकोण आध्यात्मिक होता है। ब्रह्मज्ञानी को अपने जीवन में नम्रता, सहिष्णुता, भक्ति, प्रेम, शांति, प्रीत, सहनशीलता, निस्वार्थ सेवा आदि गुणों के आभूषणों की माला हर समय अपने कंठ में धारण करनी चाहिए। नौवां, संत निरंकारी मिशन धर्म, आस्था, विश्वास, संस्कृत तथा राष्ट्रीयता में विभिन्नता होने पर भी ब्रह्म ज्ञान का अमृत प्रत्येक मानव को पिलाता है, ताकि सभी जन चिरस्थायी सुख, शांति एवं मोक्ष प्राप्त कर सकें। स्पष्ट है कि संत निरंकारी मिशन के दरवाजे सभी के लिए खुले हैं। दसवां, संत निरंकारी मिशन की पूर्ण आस्था है कि सतगुरु ही सर्वोच्च सत्ता है, क्योंकि ईश्वरीय ज्ञान सतगुरु की कृपा से ही मिलता है। सतगुरु ही परम पूजनीय हैं तथा परम आदरणीय है। ग्यारहवां, संत निरंकारी मिशन परमात्मा के खोजी को ईश्वरीय साम्राज्य में सुरक्षा प्रदान करता है। सर्वव्यापी, सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान, निराकार प्रभु के प्रत्यक्ष दर्शन कराकर इससे अस्थायी संबंध बनाता है। यह मानव तथा प्रभु के संबंधों में अस्थायित्व लाता है। बारहवां, संत निरंकारी मिशन की आस्था है मानव को हर समय उठते, बैठते, खाते, पीते तथा सोते हुए भी स्मरण करते रहना चाहिए। इससे मन शुद्ध रहता है, पशु वृत्ति समाप्त होती है एवं प्रभु का संरक्षण प्राप्त होता है। इसी कारण मिशन भक्ति के वास्तविक मूल आधार सेवा, सुमिरन तथा सत्संग, इन तीनों ही प्रक्रियाओं पर विशेष बल देता है। तेरहवां, संत निरंकारी मिशन न तो किसी को संसार त्यागने की सलाह देता है और न ही संसार में अत्यधिक लिप्त रहने की। निरंकारी संत संसार में रहते हुए भी सांसारिक नहीं होते। जिस प्रकार कमल पानी में रहता है, ठीक उसी प्रकार निरंकारी भक्त इस संसार में निर्लिप्त रहकर अपना जीवन व्यतीत करते हैं। चौदह, संत निरंकारी मिशन नैतिक एवं मानवीय मूल्यों को जीवन में समाविष्ट कर मानव को दिव्य गुणों से भर देता है, जिससे मानव प्रगति के पथ पर सकारात्मक दृष्टि से विचरण करता है। दिव्य ज्ञान को हो जाने पर सच्चा भक्त अपने जीवन को दिव्यात्मक सांचे के अनुरूप ही ढाल लेता है। इसी से संत जनों को सत्कर्म करने की प्रेरणा मिलती है। संत निरंकारी मिशन से जुड़े संतों की करनी तथा करनी में कोई अंतर नहीं होता। आत्मा की आवाज़ के अनुसार, ध्वनि के संकेतानुसार कार्य करना ही उत्तम है। संत निरंकारी मिशन के संत सतगुरु को प्राथमिकता देते हैं और हर पल हर क्षण यही अरदास करते हैं कि सतगुरु के बताए हुए रास्ते पर नित परित चलते जाएं। धन निरंकार जी।